Hello friends, welcome to our YouTube channel the edge of science. आज हम इस वीडियो में जो टॉपिक आपको पढ़ाने जा रहे हैं, ये टॉपिक तो मैथ का है, लेकिन इसका बहुत ज्यादा प्रयोग केमिस्ट्री और फिजिक्स में देखने के लिए मिलता है। जो कॉमर्स के स्टूडेंट्स होते हैं उनको भी इसकी बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है, यानी कि उनके यहाँ भी इसका प्रयोग किया जाता है। तो ये टॉपिक का नाम है antilogarithm, अर्थात antilog. इसको पढ़ने के लिए आपको पहले लॉग आना बहुत जरूरी है। लॉग आपको देखना आना चाहिए, लॉग के बारे में आपको पता होना चाहिए। अगर आपको लॉग टेबल अभी देख, अभी तक देखनी नहीं आती है, अभी भी आप उसे देखने में प्रॉब्लम महसूस करते हैं, तो हमारे दो वीडियो लॉग के आए हुए हैं, पहले उन्हें पढ़ लीजिए, उसके बाद ही आपको antilogarithm समझ में आएगा। क्योंकि जो antilog होता है वो लॉग पर ही डिपेंड करता है। अगर आपको लॉग समझ में आ गया है तो antilog भी समझ में आ जाएगा। इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि लॉग, antilog क्या होते हैं, antilog लॉग से कैसे रिलेट करता है, कौन सी वैल्यूज होती हैं जिनका antilog देखा जा सकता है, यानी कि कौन-कौन से पॉइंट उसके लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, अगर कहीं आपको दिया हुआ है लॉग एक्स, ये कहीं आपको दिया हुआ है, ठीक है, कितना दिया हुआ है, सपोज that ये दिया हुआ है 0.597, ऐसे कुछ करके दिया हुआ है। तो अब जब लॉग को आप इधर लेके आएंगे तो ये क्या बन जाएगा आपका, antilog बन जाएगा। antilog 0.597। कहने का मतलब हुआ कि लॉग एक्स की वैल्यू क्या थी आपकी, 0.597 थी, और आपको अगर लॉग लॉग एक्स की वैल्यू दी हुई है और एक्स की वैल्यू निकालनी है, ठीक है, तो ये जो लॉग है वो इधर इक्वल के दूसरी साइड में आके क्या बन जाता है, antilog बन जाता है। ठीक, यहां से हम क्या कर सकते हैं, लॉग की वैल्यू के साथ साथ antilog जो है उसका पता कर सकते हैं। कहने का मतलब x की वैल्यू निकाल लेंगे तो हमें antilog देखना पड़ेगा। अब यहां दो चीजों का ध्यान रखना है आपको। पहली बात कि जो हमारा antilog होता है वो हमेशा पॉजिटिव नंबर का देखा जाता है, यानी कि नंबर क्या होनी चाहिए, नंबर आपकी क्या होनी चाहिए, ये पॉजिटिव होनी चाहिए, पॉजिटिव नंबर होनी चाहिए, निगेटिव नंबर का antilog नहीं देखा जाता है।
एक सेकंड बात ध्यान रखिए, सेकंड बात क्या है कि जो आपका लॉ antilog है वो जो देखा जाता है वो किसका देखा जाता है? antilog की अगर बात करते हैं तो वो देखा जाता है एक से छोटी संख्या का, एक से छोटी नंबर का, <coughs> यानी कि जो नंबर एक से छोटी हो उसका देखा जा सक जाता है टेबल में। ऐसी बात नहीं है कि एक से बड़ी नंबर का antilog नहीं देखा जा सकता, लेकिन टेबल में जो वैल्यू देखते हैं हम वो एक से छोटी नंबर की ही देखते हैं, यानी कि number which is less than one. देखने को तो किसी का भी आप antilog देख सकते हैं, लेकिन जो टेबल यूज होती है वो एक से छोटी नंबर पर ही यूज होती है। अब इसे कैसे प्रयोग करते हैं, कैसे हम antilog देखते हैं, तो सबसे पहले तो आप देखिए ये क्या है, ये एक antilog table है। कहां से स्टार्ट होती है, अगर इसकी स्टार्टिंग की बात करते हैं तो ये आपकी पॉइंट जीरो जीरो से स्टार्ट होती है, point zero one, point zero two. इसीलिए हमने बताया था कि antilog जो देखा जाता है वो एक से छोटी वैल्यू का देखा जाता है। ये इसी वजह से बताया था क्योंकि टेबल आपकी एक से छोटी वैल्यू से ही शुरू होती है और एक से छोटी वैल्यू पर ही खत्म हो जाती है। देखिए लास्ट जो होता है पॉइंट नाइन नाइन होता है, है ना। तो एक से छोटी वैल्यू का आप antilog देखेंगे और क्या देखेंगे, पॉजिटिव नंबर का देखेंगे। <coughs> अब देखना कैसे कैसे है वो देखते हैं, आगे चलते हैं वीडियो में। सपोज that आपको कोई नंबर दी हुई है, क्या दिया हुआ है, antilog, antilog आपको दिया हुआ है जीरो पॉइंट फाइव थ्री दिया हुआ है सपोज that. तो आप कैसे देखेंगे, देखिए लॉग भी एंटी, जैसे हम लॉग देखते थे वैसे ही हमारा antilog देखा जाता है, यानी कि फर्स्ट टू डिजिट का देखा जाता है, थर्ड डिजिट के नीचे देखा जाता है, है ना। तो इसमें क्या है, फर्स्ट टू डिजिट तो आपकी हो गई है कौन कौन सी, point five nine. Third digit जो है वो कुछ दी नहीं है, तो थर्ड डिजिट को क्या मान लेते हैं अपनी तरफ से, हम जीरो मान लेते हैं, क्योंकि पॉइंट फाइव थ्री जीरो एक ही बात है, है ना। पॉइंट फाइव थ्री या पॉइंट फाइव थ्री जीरो एक ही बात होती है। तो यहां से इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हो गया कि हम क्या देखेंगे, जीरो पॉइंट फाइव थ्री का antilog जीरो के नीचे, जीरो के नीचे, और जीरो के नीचे देखेंगे तो क्या आएगा वो हमें बस देखना है अब कि क्या वैल्यू आती है। देखिए पॉइंट फाइव थ्री का कहां है पॉइंट फाइव थ्री, ये रहा आपका पॉइंट फाइव थ्री और ये रहा आपका जीरो, ठीक है। पॉइंट फाइव थ्री का जीरो के नीचे, देखिए पॉइंट फाइव थ्री का जीरो के नीचे क्या आ रहा है, थ्री थ्री एट एट आ रहा है, three three eight eight, three three eight eight. तो यही इसकी वैल्यू हो जाएगी थ्री थ्री एट एट। अब बात आती है कि पॉइंट भी लगेगा क्या इसमें।
और लगेगा तो कहाँ लगेगा? देखिए जो antilog की वैल्यू होती है फोर डिजिट की, इसमें वैल्यू कुछ भी हो आपकी, वन डिजिट के बाद पॉइंट लगा दीजिए, ठीक है। वन डिजिट के बाद क्या लगाते हैं इसमें? पॉइंट लगाते हैं। ये आपका antilog की वैल्यू हो जाएगी पॉइंट फाइव थ्री की, ठीक है। जो वैल्यू दी हुई होती है उसी में वन डिजिट के बाद पॉइंट लगाते हैं, जबकि लॉग में ऐसा नहीं होता था, लॉग में कुछ अलग होता था। देखिए नेक्स्ट अब क्या करते हैं, नेक्स्ट कोई वैल्यू लेते हैं, जैसे antilog 0.537 सपोज that आ गया, 537 ले लेते हैं हम। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ 0.53 का antilog सेवन के नीचे, सेवन के नीचे, यानी कि ये antilog हमें किसके नीचे देखना है, सेवन के नीचे देखना है, क्योंकि आप लोगों को पहले ही बता चुके हैं फर्स्ट टू डिजिट का देखते हैं, थर्ड डिजिट के नीचे देखते हैं। तो जो देखेंगे वो वैल्यू क्या आएगी आप देख लीजिए। पॉइंट फाइव थ्री का सेवन के नीचे, देखिए यही पॉइंट फाइव थ्री है, ठीक है, और सेवन कहाँ है, सेवन ये रहा। पॉइंट फाइव थ्री का, पॉइंट फाइव थ्री का सेवन के नीचे क्या आ रहा है, सेवन के नीचे आ रहा है three four four three, three four four three आ रहा है, थ्री फोर फोर थ्री, जो वैल्यू आई है थ्री फोर फोर थ्री, और आपको बताया था वन डिजिट के बाद पॉइंट। I hope ये वैल्यू आपको समझ में आ गई होंगी। नेक्स्ट लेते हैं, नेक्स्ट आप नेक्स्ट कोई नंबर लेते हैं, जैसे हमने किसका ले लिया, antilog 0.1259, ठीक है, 1259। तो बिल्कुल वैसे ही करेंगे, फर्स्ट टू डिजिट का लॉग देखेंगे, थर्ड डिजिट के नीचे देखेंगे, और फोर्थ डिजिट के नीचे क्या देखते हैं, मीन डिफरेंस, ठीक है, मीन डिफरेंस भी होता है, बिल्कुल वैसे ही देखते हैं जैसे लॉग रहता है, बस थोड़ा सा डिफरेंस होता है। <clears throat> तो क्या करेंगे आप, पॉइंट वन टू का antilog फाइव के नीचे प्लस नाइन के नीचे मीन डिफरेंस, नाइन के नीचे मीन डिफरेंस। देखिए क्या आएगा, इसका भी देखते हैं हम। पहले वन टू का फाइव के नीचे देखना है, पॉइंट वन टू का फाइव के नीचे, देखिए ये है आपका पॉइंट वन टू, और फाइव के नीचे कहां देखेंगे, ये रहा पॉइंट वन टू का फाइव के नीचे कितना है? वन थ्री थ्री फोर है। कितना है? One three three four, one three three four ये आ रहा है। अभी नाइन के नीचे और मीन डिफरेंस देखना है। अब नाइन के नीचे जो मीन डिफरेंस देखते हैं वही ट्वेल्व पॉइंट वन टू के सामने ही देखेंगे, ठीक है। ट्वेल्व के नीचे, नाइन के नीचे मीन डिफरेंस, नाइन के नीचे मीन डिफरेंस की बात करते हैं तो कितना आ रहा है? थ्री आ रहा है। इस थ्री को भी ऐड कर देते हैं। कहां पर ऐड करेंगे? वही बताया था आपको, लास्ट डिजिट में ऐड करते हैं। यहां पर, यहां पर थ्री ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद नंबर मिली आपको सेवन थ्री थ्री वन। और बाकी आप क्या करेंगे, वही करना है, पॉइंट लगाना है वन डिजिट के बाद। वन डिजिट के बाद आप पॉइंट लगा देंगे। ये आपको antilog one two five nine की वैल्यू मिल जाएगी। अब आगे आता है और अभी आगे चीजें बताते हैं क्या क्या है। अगर कहीं ऐसा आ गया antilog zero point one two five nine seven, यानी कि पॉइंट के बाद फाइव डिजिट आ गई हैं, तब आप antilog कैसे देखेंगे? कुछ नहीं करना, बिल्कुल लॉग की तरह ही देखेंगे। फर्स्ट टू डिजिट का सेकंड डिजिट के नीचे और थर्ड के नीचे मीन डिफरेंस। फिर फिफ्थ डिजिट का क्या करेंगे? फिफ्थ डिजिट को छोड़ देंगे ऐसे ही, फिफ्थ डिजिट का आपको कुछ नहीं करना है, है ना। देखिए क्या करेंगे, यहां भी 0.12 का antilog फाइव के नीचे प्लस नाइन के नीचे मीन डिफरेंस, ठीक है। तो वैल्यू वही आ जाएगी जो ऊपर आई थी, क्योंकि उसी के जैसा सब कुछ है, वैल्यू वही आ जाएगी one point three three seven. ये तो हो गया कि जब वैल्यू आपकी सारी एक से छोटी हो। अब वैल्यू अगर एक से बड़ी आए तब क्या होगा, और एक से बड़ी आए पॉइंटों में अगर वैल्यू आए तब उनका antilog हम कैसे देखेंगे। तो देखिए ये भी बताते हैं आगे की चीजें भी। अगर आपको कहीं antilog दिया हुआ है, कैसे दिया हुआ है, antilog 7.35, अब कैसे देखेंगे इसका, आपको antilog कैसे देखना है। देखिए फर्स्ट जो पॉइंट से पहली चीज है उसको अलग कर दीजिए, जो पॉइंट्स के बाद की चीज है उसको अलग कर दीजिए। जो पॉइंट के पहली चीज है, पॉइंट के पहले जो भी चीज है, जो भी नंबर है, जो भी डिजिट है, उसका आपको कुछ नहीं करना। antilog हमेशा पॉइंट से बाद की नंबर का देखना है आपको टेबल में। तो क्या देखेंगे यहां, 0.35 का antilog जीरो के नीचे, जीरो के नीचे, ठीक है, क्योंकि आगे आने वाली डिजिट क्या होगी, जीरो होगी। यहां पर क्या आएगा, जीरो आएगा। थ्री फाइव जीरो लिख लें हम तो कोई प्रॉब्लम हमारी नहीं है। अभी सेवन का क्या होगा, इंटू टेन की पावर हो जाएगी सेवन, यानी कि पॉइंट के पहले जो भी डिजिट होती है वो टेन की पावर में चढ़ जाती है। तो देखिए यहां वैल्यू क्या आएगी, टेन की पावर इंटू टेन की पावर सेवन तो ऐसे का ऐसे ही आ गया। अब वैल्यू देखनी है हमें पॉइंट थ्री फाइव की जीरो के नीचे, पॉइंट थ्री फाइव की वैल्यू हम जीरो के नीचे यहां देखेंगे। पॉइंट थ्री फाइव कहाँ है हमारा, ये रहा पॉइंट थ्री फाइव और जीरो के नीचे वैल्यू ये रही। पॉइंट थ्री फाइव की वैल्यू किसके नीचे, जीरो के नीचे है टू टू थ्री नाइन। कितनी है, टू टू थ्री नाइन। ये जो वैल्यू है ये है टू टू थ्री नाइन और रूल वही है कि एक डिजिट के बाद क्या लगाते हैं, पॉइंट। ठीक है, तो ये वैल्यू आ जाएगी आपकी सेवन पॉइंट थ्री फाइव की। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। <coughs> बस पॉइंट से पहले डिजिट का आपको क्या करना है, ऐसे के ऐसे ही छोड़ देनी है और वो बाद में टेन की पावर में चली जाएगी। चलिए और आगे चलते हैं। और आगे क्या, अगर कहीं आपको दिया हुआ है antilog, सपोज that दिया हुआ है one zero nine point three two seven five. अब इसका कैसे देखें हम, बहुत लंबी सी डिजिट है, देख के आप बड़े परेशान हो जाते हैं कि हम इसका क्या करें। तो देखिए बेटा, कुछ नहीं करना इसको, पॉइंट से पहली डिजिट ऐसी की ऐसी छोड़ दीजिए जो भी है। उसके बाद क्या कीजिएगा, पॉइंट के बाद वाली टू डिजिट का antilog देखेंगे, फर्स्ट टू डिजिट का antilog देखेंगे, थर्ड के नीचे देखेंगे और फिफ्थ के, फोर्थ डिजिट के नीचे देखेंगे मीन डिफरेंस। यानी कि पॉइंट थ्री टू का क्या देखना है आपको, antilog देखना है, सेवन के नीचे देखना है और फाइव के नीचे क्या देखना है, मीन डिफरेंस। तो यहां से क्या बनेगा, यहां से बन जाएगा पॉइंट थ्री टू का antilog सेवन के नीचे प्लस फाइव के नीचे mean difference into ten to power one zero nine. दस की घात क्या हो जाएगी, एक सौ नौ। अभी आपको बताया था कि जो भी पॉइंट से पहले आना है वो सारा पावर में जाएगा। अब देखो यहां से वैल्यू क्या क्या बनती है, तो पॉइंट थ्री टू का सेवन के नीचे पहले हम देख लें कहां है पॉइंट थ्री टू, ये रहा पॉइंट थ्री टू। इसका हमें किसके नीचे देखना है, सेवन के नीचे देखना है, ये रहा आपका सेवन। ठीक है, तो पॉइंट थ्री टू का सेवन के नीचे क्या आ रहा है आपका, पॉइंट थ्री टू का सेवन के नीचे, पॉइंट थ्री टू का सेवन के नीचे आ रहा है कितना आ रहा है, two one two three, two one two three कितना आ रहा है, two one two three. Okay, अब फाइव के नीचे मीन डिफरेंस और देखना है यहीं पर, कहां पर, पॉइंट थ्री टू के सामने ही, पॉइंट थ्री टू के सामने ही ये तो वैल्यू देखी थी, और हमें मीन डिफरेंस किसके नीचे देखना है, फाइव के नीचे। तो फाइव के नीचे जो मीन डिफरेंस आ रहा है वो कितना आ रहा है, वो यहाँ टू आ रहा है, ये रहा। तो टू और ऐड कर दीजिए इसमें, क्या ऐड कर दिया, टू ऐड कर दिया, ठीक है। क्या आएगी वैल्यू, यहां आ जाएगी फाइव टू वन टू, एक डिजिट के बाद क्या लगाते हैं, पॉइंट, इंटू टेन की पावर वन जीरो नाइन। ये आपका क्या हो जाएगा, आपके antilog one zero nine point three two seven five की वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। <clears throat> I hope कि आपको समझ में आ गया होगा यहां तक जितनी चीजें बताई हैं। अब एक जगह आपकी प्रॉब्लम थोड़ी सी कहां पड़ती है कि सपोज that कहीं आपका आ गया antilog, सपोज that आ गया antilog में आपका टू आ गया, अब क्या करें। अब आप बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं कि कहीं पे आ गया था suppose that log x is equal to two और आपको फिर antilog लेना पड़ा क्योंकि एक्स की वैल्यू निकालनी पड़ती। तो आप क्या करेंगे, इसके लिए आपको क्या पढ़ना करना पड़ेगा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको केमिस्ट्री में भी देखने के लिए मिलेगा। ये क्या है, वेरी इंपॉर्टेंट है, केमिस्ट्री में ये कई जगह देखने के लिए मिल जाएगा। तो देखो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पॉइंट तो लगा ही सकते हैं ना, उसके बाद क्या कर दीजिए, जीरो बढ़ा लीजिए, कितने भी जीरो बढ़ा लीजिए आप, ठीक है। तो क्या करेंगे आप, टू तो वैसे का वैसे ही रहेगा जो आपका रूल है। आप क्या देखेंगे, पॉइंट जीरो जीरो का, पॉइंट जीरो जीरो का <coughs> antilog जीरो के नीचे, जीरो के नीचे, क्योंकि देखो ये रहे आपके पॉइंट जीरो जीरो और इसके नीचे, मैंने बोला था ना पॉइंट के बाद की टू डिजिट का, फर्स्ट टू डिजिट का थर्ड डिजिट के नीचे, plus ten to power, sorry plus नहीं, into ten to power two. अब देखो ये टेबल में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। स्टार्टिंग में ही देखिए आपका पॉइंट जीरो जीरो है, क्या है पॉइंट जीरो जीरो, ये रहा पॉइंट जीरो जीरो और पॉइंट जीरो जीरो की वैल्यू क्या होती है वन थाउजेंड, ठीक है, जीरो के नीचे। तो यहां आपकी वैल्यू क्या आ गई इसकी, इसकी वैल्यू आ जाती है आपकी वन थाउजेंड। क्या वैल्यू आ गई, वन थाउजेंड वैल्यू आ गई, लो ये रही one thousand into ten to power two. और यहां क्या लगाना है, एक डिजिट के बाद आपको पॉइंट लगाना है। तो सीधा सीधा क्या आ गई है आपकी one into ten to power value आ गई है टू, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। ऐसे ही कहीं भी आपका पॉइंट दिया हुआ है, मतलब कंप्लीट नंबर दी हुई है, तो उसके आगे पॉइंट लगा के जीरो लगा लीजिए और जीरो जीरो की वैल्यू देख लीजिए। <clears throat> अब यहां पे क्या होता है, एक और चीज जो आती है जो इंपॉर्टेंट है, केमिस्ट्री में ज्यादा पूछी जाती है, वो क्या है कि antilog कहीं पर दिया हुआ है, और antilog में सपोज that आपको दिया हुआ है सेवन और सेवन के ऊपर दिया हुआ है बार, और उसके बाद सपोज that six three दे दिया और फिर क्या दे दिया, नाइन दे दिया। तो देखो इस बार का मतलब ये नहीं होता कि सेवन को बा, सेवन बार बार आ रहा है, इसका मतलब ये है कि जो सेवन है ये सेवन आपकी निगेटिव नंबर है, यानी कि सेवन निगेटिव है, पूरे पर बार नहीं है। तो इससे ये पता लग रहा है कि सेवन निगेटिव है लेकिन ये नंबर क्या है, पॉजिटिव है। और ये आपको हम पहले ही बता चुके हैं कि आप जो ANTILOG TABLE में देखेंगे वो पॉजिटिव नंबर का देखेंगे और एक से छोटी का देखेंगे, तो हमें इसमें देखने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि आप लोग किसका देखेंगे, पॉइंट सिक्स थ्री का नाइन के नीचे, ठीक है, नाइन के नीचे, ये देख लिया, into ten to power minus seven, ten की पावर कहां पहुंच जाएंगी, सॉरी माइनस सेवन कहां पहुंच जाएगा, टेन की पावर में। तो देखिए वैल्यू क्या आएगी यहां से जो बनेगी, देखिए पॉइंट सिक्स थ्री का देखते हैं, पॉइंट सिक्स थ्री कहां पर है, ये रहा पॉइंट सिक्स थ्री, और पॉइंट सिक्स थ्री का किसके नीचे देखना है, नाइन के नीचे, पॉइंट सिक्स थ्री का नाइन के नीचे, ये रहा आपका नाइन। पॉइंट सिक्स थ्री का नाइन के नीचे जो वैल्यू आ रही है वो क्या आ रही है, वो वैल्यू आ रही है four seven seven five, four seven seven नहीं सॉरी, पॉइंट सिक्स थ्री की जो वैल्यू है, सिक्स थ्री था क्या हमारा, हाँ पॉइंट सिक्स थ्री की जो वैल्यू है वो ये है four three five five, four three five five value जो आ रही है वो आ रही है four three five five into ten to power minus seven. एक डिजिट के बाद क्या लगाएंगे हम, पॉइंट लगाएंगे, ठीक है। कुछ नहीं करना ज्यादा हमें इसमें, बिल्कुल वैसे का वैसे ही है जैसा ऊपर से करते चले आ रहे हैं। तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा। बहुत जगह क्या आता है, <clears throat> कहीं पर वैल्यू आ रही है, सपोज that हमारा क्या आ रहा है, log x is equal to आ गया माइनस टू, तो इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब हो गया x is equal to antilog minus two. तो इसे हम ऐसे भी तो बोल सकते हैं, antilog two bar point zero zero, कितने जीरो लगा लीजिए, तो ये बिल्कुल कैसा हो जाएगा जैसे अभी ऊपर का था, बस इसमें क्या हो जाएंगी, पावर माइनस की टू हो जाएंगी। अगर इसको आप सॉल्व करेंगे तो यहां क्या आ जाएंगी, पावर माइनस की टू आ जाएंगी। यानी कि इसका antilog कैसे देखेंगे हम, इसका देख लेंगे हम पॉइंट जीरो जीरो का जीरो के नीचे, into ten to power minus two. तो आपको अभी बताया था पॉइंट जीरो जीरो का जीरो के नीचे जो होता है वो कितना होता है, वो होता है वन थाउजेंड, यानी कि one point zero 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 into ten to power minus two. तो ये भी क्लियर हो गया है। अब जो antilog बचा है आपका, वो बचा है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, जो सबसे ज्यादा केमिस्ट्री में यूज होता है, ठीक है। यानी कि जब हमारी होल नंबर निगेटिव आ जाए, कंप्लीट नंबर क्या आ जाए आपकी, निगेटिव आ जाए, तब आप क्या करेंगे, लॉग को कैसे देख पाएंगे, सॉरी antilog को कैसे देख पाएंगे, लॉग नहीं antilog, antilog चल रहा है हमारा। देखिए कैसे है कि कहीं पर आपको मिल गया antilog minus four point six three two, ठीक है, ऐसे कहीं मिल गया तो इसका क्या करेंगे। देखिए ये जो नंबर है माइनस, इस माइनस नंबर अगर ये सामने लगी हुई है, देखो अगर ऊपर बार होता तो इसका मतलब होता कि फोर निगेटिव है, लेकिन अगर सामने लगा हुआ है तो इससे ये पता लग रहा है कि आपकी कंप्लीट नंबर निगेटिव है, ठीक है, आपका फोर भी निगेटिव है और पॉइंट के बाद वाली डिजिट भी क्या है, निगेटिव है। तो हमें इसे क्या करना पड़ेगा, क्योंकि हमें तो ये बोला गया था स्टार्टिंग में ही कि क्या होना चाहिए, वन से छोटी होनी चाहिए और पॉजिटिव होनी चाहिए, है ना। तो उसका तो हमारे पास सॉल्यूशन आ गया है, लेकिन इसे पॉजिटिव कैसे करें। तो देखिए इसको पॉजिटिव करना हम बता रहे हैं, इसे पॉजिटिव कैसे करेंगे हम, कि हमारा antilog है, antilog इस फोर को हम कैसे तोड़ लेंगे, इसको बोल सकते हैं हम, इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया माइनस फोर और माइनस का ही हो गया है zero point six three two, ठीक है, लिख सकते हैं ना ऐसे, माइनस माइनस प्लस होकर ये नंबर बन जाएगी। अब इसको आगे क्या कह सकते हैं हम, antilog इस फोर को ही हम ब्रेक कर लेते हैं किसमें, माइनस फाइव प्लस वन में कर सकते हैं ना। माइनस फाइव प्लस वन का मतलब क्या हो गया, माइनस फोर, और आगे की डिजिट ऐसी रख लेंगे zero point six three two, zero point six three two, <clears throat> बाकी नंबर जो रही वो ऐसी की ऐसी रही। अब क्या करेंगे, इतने को सॉल्व कर लेंगे इसको। देखो यहां से क्या आ गया, antilog माइनस फाइव और प्लस का क्या आ गया होगा, प्लस का देखिए वन में से इसको माइनस कर लेंगे, वन पॉइंट जीरो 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 में से किसको माइनस कर रहे हैं, सिक्स थ्री टू को माइनस कर रहे हैं, टेन में से टू जाएगा यहाँ एट बचेगा, नाइन में से थ्री जाएगा यहाँ के पर क्या बचेगा सिक्स, और यहाँ बच जाएगा थ्री, तो ये बच जाएगा प्लस का three sorry zero point three six eight. तो इसको हम क्या बोल सकते हैं, अब इसको हम बोल सकते हैं यहां से antilog five bar point three six eight बोल सकते हैं ना।
ये कैसे हो गया? अब हमारा क्या हो गया, जो पॉइंट से पहली डिजिट है वो तो माइनस की है, और जो पॉइंट के बाद की डिजिट है वो कैसी है, वो आपकी प्लस की है। तो इसका देखने के लिए क्या करेंगे हम, अब हम देखेंगे यहां से पॉइंट थ्री सिक्स का antilog एट के नीचे into ten to power minus five. ठीक है, I hope सारा आपको समझ में आ गया होगा। यानी कि हम अगर पूरी नंबर हमारी निगेटिव बन रही है तो उसे पहले पॉजिटिव में चेंज करना पड़ेगा। चलिए आगे देखते हैं, पॉइंट थ्री सिक्स का एट के नीचे। अब तो आप देख ही पाएंगे क्योंकि लॉग देखना आपको बता दिया है, antilog देखना आपको बता दिया है। पॉइंट थ्री सिक्स का ये रहा पॉइंट थ्री सिक्स, और इसका किसके नीचे आपको देखना है, एट के नीचे देखना है। ये रहा आपका एट, एट के नीचे की टेबल ये है। तो यहां जो वैल्यू आ रही है कितनी आ रही है, टू थ्री थ्री थ्री। ठीक है, क्या वैल्यू आ रही है, two three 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 into ten to power minus five. ठीक है, पॉइंट कहां लगेगा, यहां। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि माइनस वाले का हमें क्या करना है। <clears throat> अब देखिए माइनस वाले के लिए अगर ज्यादा आपको सॉल्व नहीं करना तो कुछ और चीजें बता देते हैं। जैसे कहीं दिया हुआ है antilog, कितना दिया हुआ है, माइनस दिया हुआ है, suppose that minus thirteen point three five दिया हुआ है सपोज that. तो इसका आपको क्या करना है, <clears throat> वैसे ही सॉल्व करेंगे लेकिन इसकी एक ट्रिक बता रहे हैं। इससे क्या हो जाएगा, antilog, बस आप डायरेक्ट क्या कीजिएगा, जो ये नंबर है इससे अगली नंबर ले लीजिए। अगली नंबर क्या है, फोर्टीन, उसके ऊपर क्या लगा दीजिए, बार। ठीक है, और इसको क्या कर लीजिएगा, इसे हंड्रेड मान लीजिए, हंड्रेड में से थर्टी फाइव घटा लीजिए, क्या आ जाएगा, सिक्सटी फाइव आ जाएगा। ठीक है, ये आपकी क्या है, ये शॉर्ट ट्रिक है। अगर ये आपको समझ में नहीं आ रही है तो देखिए अभी हम इसे ही सॉल्व करके दिखाते हैं कि हमारा क्या था। जैसे antilog था, antilog तो हम क्या बोल देते हैं, minus thirteen minus zero point three five. आगे क्या आता है इसका, antilog, इसे जब करते तो minus fourteen plus one minus zero point three five, और इसको जब हम सॉल्व करते तो क्या आ जाता है, यहां से आ जाता antilog minus fourteen plus zero point six five, और वैल्यू क्या बनती है आपकी, यही बनती antilog fourteen bar point six five. और यही हम आपको बता रहे थे कि ये ट्रिक से भी कर सकते हैं ऐसे।
जैसे आपको बताया कि अगली डिजिट ले लीजिए, ऊपर बार लगा लीजिए और इसे आप क्या कर लीजिएगा, वन में से माइनस कर लीजिएगा, या हंड्रेड मान के point one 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 zero zero मान के इसको क्या कर लेना, माइनस कर। कहने का मतलब ये है कि ये जो है ये वन का हिस्सा है, अब जितना हिस्सा बचा हुआ है वो लिख लीजिएगा यहां पर, ठीक है। अब आप इसका antilog देख सकते हैं, आपको इसका antilog देखने में I think कोई समस्या नहीं आएगी। तो antilog में जितनी चीजें थी लगभग हम आपको सारी बता चुके हैं, बस एक चीज और थोड़ी सी छोटी सी बता दें कि अगर कहीं antilog इस टाइप का आ जाए तो अब आपको क्या करना है, किस टाइप का antilog कहीं आ जाए zero point zero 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 two three five, तब आप कैसे करेंगे, इसका antilog कैसे देखें। तो इसका antilog देखने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, पहले बताइए क्या करेंगे। कुछ नहीं करेंगे, क्या करना है आपको, आप सोच रहे होंगे कि इसका हम इसकी हम पावर बना लें, है ना, पावर बना लें। पावर बना के आपको कुछ नहीं करना है, बस हमें क्या करना है, फर्स्ट टू डिजिट का देखना है, यहां भी थर्ड डिजिट के नीचे देखना है और फोर्थ डिजिट के नीचे मीन डिफरेंस देखना है। देखिए ये रहा पॉइंट जीरो जीरो का, जीरो के नीचे देखेंगे तो ये रहा, और मीन डिफरेंस किसके नीचे देख लेंगे, जो भी आगे डिजिट आ रही है, सपोज that to आ रही है तो टू के नीचे मीन डिफरेंस भी क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है, तो इसका भी आंसर वही हो जाएगा। ठीक है, I hope आपको वीडियो समझ में आ गया होगा, सारा का सारा antilog और लॉग में जो भी चीजें थी आपको समझ में आ गई होंगी। antilog लॉग से किस तरह से रिलेट करता है ये भी हमने आपको बता दिया है, कौन कौन सी नंबर का हम लॉग antilog लॉग मतलब antilog देख सकते हैं ये भी सब आपको बता दिया है, सब आपको एक्सप्लेन कर दिया है। तो कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लगा और कौन सा ऐसा टॉपिक है जिस पर आप वीडियो चाहते हैं। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ और किसी अगली ट्रिकी वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार, वंदे मातरम।